ताराय सोगान हूँ तो शुगाओं सागर नेगा गर्मा केमरे समाओं तु तो एक अद्वितिया अनुपा मतु प्रीतरे प्रीत ते तो करी मुझ आतम संग प्रीत प्रीतरे प्रीत भक्ती भक्तनि करी आनंद वी भोरवनु प्रेमनु प्रतीक एचे भूलू हूँ मारा पणू जैखो वाई तुझ मां गाउं तारुगीत प्रीतरे प्रीत प्रीत ते तो करी मुझ आतम संग प्रीत जिल्ले दिल जिल्ले दिल योगीनी स्पूरणा के रुनवनी प्रीतरे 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 स्निम्मद सदकुन शालिनंचितचि दिव्याप्तंच दिव्याकृदिन जिवे साक्षर मुक्तकोटि सुखदंने कावतारा लिपं इन्यम् श्रीपुरुषो तमम् उनिवरे वेदादि कीर्थ्यम् अन्मूलाक्षर युक्तमे वसहलानन्दम् जिनियम् रुतवानि तो वहीरई शाक्षात्मई माहरुपे जैनि ब्रामि स्थितियो लिनकरे सुभव्यक्षर वदे सरना गतनी जकल्प जीव सहुनास्रे आर्थतत पड़ रहे काकासने हलसिंदुदी अविपुने है यूंतो वन्दम्तरे जेनिवानि विसे अखंडवैती सूरावली ब्रह्मनी किन्तु थै अगनात अलपसमी बेरस्बस हुमा रही जीवे जे अलमस्त स्वामी स्रिजिमा छे मुक्षदातावडी पपा जोगी स्वरूप वीभु चरने जूकी रंबावती दिक्षा अरपियो गुनातित समीजे नेगरो जोगी काकाने वडियाप दिप्यद्वयनु अद्वै इतनो खूब छे देशाक्सियनन्तना स्वरुपा सास्त्री महाराजन एवा स्वामी हरी प्रसाद चरने बंदन सदा हूँ करूँ बलो सहजानन्त स्वामी महाराज कीजए अकशार पुरुशतम महाराज कीजए भगट जी महाराज जागां स्वामी कृष्ट जी अदा महाराज कीजए प्रगड ब्रह्म सरुप सास्त्री जी महराज योगी जी महराज की जै प्रगड ब्रह्म सरुप काका जी महराज की जै प्रगड ब्रह्म सरुप पपा जी महराज की जै प्रगड ब्रह्म सरुप हरी पसाथ साई महराज अक्षाई साई महराज की जै प्रगट ब्रमसरोप प्रमक्षाई महाराज महंत्षाई महाराज की जै संत भगवंत साहेब जी महाराज की जै बाबेन जोती बेन तारा बेन की जए दिनकर भाय की जए गुरू जी की जए सर्वे भक्तों की जए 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 आज के आनन्द की जए सर्व प्रत्यक्षरुपों की जए भक्त चिंता मनी पारायन की जए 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 सेजानन स्वामी महाराज आज 31 मार्च 2020 मंगलवार चेत्रसुदी सातम 31 मार्च येर एंडिंग येर एंडिंग के एक समुर्थी है योगिनी बेन का बड़े योगिनी बेन का भी बड़े सुबह में दीदी ने फोन किया माधुरी बेन को सब बेनों को याद करते थे बोला कि आज तो येर इजी बेन बेन का बड़े है बहुत खुस हो गए आसिरवाद दिया आनंदी दीदी का फोन था उन्होंने इस सब को जय स्वामीना बोला है येर इजी बेन का बड़े का भी शब को याद किया आज हमारे देवी जिसने बाका रोल किया था उसका भी बड़े है चिंटु भाइदराबाद जो ग्राफिक्स बनाता है उसका भी बड़े है तो खास-खास सबको जे स्वामी नराइन हमारा धन भाग कि हमको ऐसा पाराइन करने की भगवान ने तक दी और इसी पाराइन में हम भाग ले रहे हैं आज हमारे वहां यहां के कॉर्पोरेटर वैसाली बिन भी आये थे पुरा बी-मसी मंड़ आया था उन लोग यहां से मंदिर का सेनिटाइजिसन करने वाले हैं कल हमारे हीतन भाय और आकास यहां के जो पूलिस फोर्स है वो जो सिवा करते हैं तो वो दोपर को सब को चास और साम को चाई पिलाते हैं वैसाली बिन भी यहां जो डेली वरकर्स होते हैं जिसको नहीं बिलता है उसको एक रसोई अबाउट हंडेड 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 एंफिप्टी ऐसे मजदूर को खाना खिलाने क्या पोग्राम योगी डिवाइन सोसाइडी द्वारा कल रखा है सबकी भावना होती है इसमें कुछ मदद रूप होने की स्वामी नारान के बड़े बड़े मंदिर ने ये कोरोना में चीफ मिनिस्टर फंड में प्राइम मिनिस्टर फंड में बहुत अनुदान दिया है हम भी सुचते हैं सब बक्त बोलते हैं कि हम आपको दे देवे आप ये फंड में देना तो हम भी सब जमा करके जो जिसका भाव वो करेंगे ऐसी एक मुसीबत की घड़ी आई है यूरोप में अखास करके बहुत तकलिफ है इटली और स्पीन तो अमेरिका पार्शेली फ्रांस सब तो सब के लिए सुबह में मापुजा धून भजन तो चालू है और सब को बल मिले इसलिए पाराइंग भी करते हैं आज हम एक सो चुम्मालिश्वा प्रक्रण लेते हैं आज का जो आख्यान है हमारे लिए खास है हमारे जैसा भक्त हमारे जैसे भक्त को महराज के इसा परचा देते हैं और क्या सिख देते हैं परचा से वो लिया है दरासल में ये पूरा भक्त चिंता मनी अगर आप भाव जगत में जाओगे तो तुमको हो जाएगा दो जगत है भाव जगत और दुस्तना ग्रान जगत बक्ती मार गया तो ग्यान मार गया ये जो निसकुणान स्वामी ने अपना महराज के पती भ्राव जो द पर ती भाव उपर गट किया है बगतो का स्वामिनान बभगवान के पती भाउ ऐ फरक दो पर दकी आ है भावय भाव ना कीजे का रमा दिए भावय के ओड़ेगनान तो ये भाव अकर हम डूबेंगे तो आपको ये पर्चब तुमको ठोक्राइब के जाएगा तोосक्र Apache Loo ऐसा महाराज ऐसा महाराज और भाव में भाव भजन करने के लिए पहले तो ऐसा महीमा चाहिए दूसरी बात है ये वहवार में से थोड़ा बाहर आके थोड़ा जो भगवान निये समय दिया है ये तो अखा दिन हम इसमें बिजी बिजी रहते हैं सेरेडे संदे में एक्स्ट्रा काम करते हैं ये चटके में महाराज ने सब बंद करके हमको दो घड़ी वृत्ति पापिस करके भगवान में जुड़ने के लिए ये एक बड़ा आउसर दिया है और तिसरा चलो भजन में भी बेट गए लेकिन बीचा राता है संकल पुड़ता है तो ऐसे बड़े पुरुष के पास नहीं शारंग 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 पुर साथ वतना वृत्त ने बोला कि इसको देखके ही संकल बंद हो जाए भाव आजाए ऐसा भाव एक नया भक्त को भी आ जाता है ऐसा कुछ नहीं पादरा बरुड़ा के पास में रणूगा में वहाँ तुल्जा भवानी का मंदीर उसका पुजारी प्रभादगर बाव प्रभादगर बावा स्वामिनान भगवान डभाण में यगना करते थे जब गुणातियान स्वामिन को दिख्षा दिया तो स्वामिनान भगवान ने वह यगना यगना हो रहा यगना हो रहा है जैसे वह नाथी भाई का भी कल्यान किया जेतलपुर की वेश्या वो सब जगा इतना ओ रखा था कि जाओ प्रभात्गर बावा तालाप के पास देखता है यह बहल गाड़ा क्यों इतना फास जा रहा है आदमी को क्या इतनी हुता वले तू दोड़ता दोड़ता गाड़े के साथ अपनी स्पीड करके उचालक को पूछने गया क्या है तुम इतना फास कहा जा रहे है तो कि तुमको मालूम नहीं स्वामिनल भगवान ने यगनक किया है बहुत बड़ा एक दो किया है अठ्रा लाक आदमी आने वाला है रोज एक लाक आदमी खाना खाता ऐसा तेसा बड़ा किया तो उसको भाव हुआ काली मन में चलो मैं भी जाता हूं तो कि लिप मिलेगा गाड़ी में जगा है रे बैठ जाओ बेल गाड़े में बैठ गाया और चालू हो गया जाते जाते रास्ते में संकल्प हुआ है कि ये स्वामिन अगर भगवान है तो मेरे को नाम देखे बुलावे विंटर का सिजन था पोचा बहुत भीड़ इतनी बड़ी भीड़ और दूर से स्वामिन अगर भगवान का दर्सन करा तो देखो मन सांद हो गया अंदर का वलोपात सांद हो गया दर्सन से ही सांती अनूपम अलोकिक मजा प्रत्यक्ष प्रगट प्रभू जहां ऐसे भगवान के पास उसको इसा लगा साला मैं साला खाले यह करता था इतना कितने सांती होती है तो मनी मन में संकल पुआ कि यह बगवान ने तो मेरे को नाम देके बुला ले पिर वो यह इतनी बीड़े में मेरे को कहां बोलाने वाले हैं फिर दूस्परे मन में संकल पुआ कि अगर बगवाने तो उन्होंने रजाई ओड़ी थी बहुत विंटर की सिजन थी सबड़े पहना था उसके उपर और उसके उपर ऐसा करके रजाय ओड़ी ती तो बलते हैं कि अंकी ओड़ी हुई रजाय मेरे को दे दे तो नहीं उनको तो देने वाले बहुत हैं मेरे को कहां देंगा इसा भी वीचराया मन में तो गया थोड़ी थोड़ी सबाग खतम ही तो थोड़ी थोड़ी जगा होती गई महराज ने दूर से बलाया ए परबाद बारकवा इदर आओ ओ तो पागल हो गया आँख में से आशु निकल लगे लगे हाई ला महराज ने मुझे नाम दे के बुलाया हाई बगवान है और रजी काया लो परबाद कर ये रह जाए मेरे को हमको दो देने वाला बहुत मिल जाएगा तूंको कौन मिलेगा और पाउं में गिर गया भाव हो गया बेटा बगवान आप सच्पूट बगवान हो तो स्व तो कि बगवान में आया ना तभी संकल्प किया था कि मेरे को नाम दे के बुलावे तो बगवान और मन में रखा था कि तुमारी रजाए मेरे को मिल जाए तो कि प्रभादगर मन की बात तो महली विद्या वाले भी जानते हैं वो तो अंडू गूंडू लोग भी बहुत ज उसके अंदर समझना चीए। ऐसा करके उसको इतना अच्छा हो गया। बट कहने का मैं तो ये बात कहना चाहता था कि येसे ऐसे भगवान या भगवान दाराक संथ के पास जाते हैं मन की उर्ति सांथ हो जाती है बेड़ जाते हैं और ऐसा ही आज का जो आख्याने वो ऐसे ही भक्त का है एक विचारा अभी जो गोपड़ा नंद स्वामे के हिसाब सबसे ये बरोदा के सब लिये हैं प्रक्रउ तो म्रोडा गाओं का हरिस्चंदरवेद रामचंदरवेद उसका अख्यान है और रामचंदरवेद असानति में इस्वर का दर्सन वलोपात होता है वलोपात में इस्वर दर्सन कैसे होता है कैसे उसको भाव होता है वो ये आख्यान है और आज की संजोग में वो बात हमारी मन की है हमारी है ऐसा पढ़ते हुए हमें लगेगा तो आज का ये आख्यान थरू करते से जानन स्वामी महराज की जये वड़ी वड़ो दरासे है पिरनी हुँ वर्णवी एक बात पूरा पूरचा जनने सहु जाने इम शक्सात एक एक अने अनेक परचा एक आदमी को चेर चार पांच नहीं अनेक परचा उसके इसाब से मेरे तन में खुमारी आ जाती है निगेटी वाओ निकल जाते हैं तरोब क्या नहीं हो सकता है तुमारे लिए हमारा उमंग बढ़ जाता है और मन मगन हो जाता है अलोकने पर लोकनो थयू सुलब सहुने का ज़ग देह चता दुखिया नहीं तन छुटे आवे महारा जग और दे में छोड़ो तो भी भगवान लेने को आए दोनों बाजु से हमारी जीत दोनों बाजु से हमारी जीत ऐसा हमको भगवान ने कर दिया जोई जन एविरीतने करे अती प्रित्य सत्संग तेने करीने तन माचले नित्ये नवलो रंग दन्य धन्य आसत्संग मायम स्री हरी पोते करे साहय जाजा साहय करी गणी स्वामी कहूं तेने हवे कर भामी कर भामी कर मिज हाथ हाथ को नमन करके हाथ को सलाम करके मैं आपको ये बात कहता हूँ Humbly I'm telling the story a kathweeja bhaktarama chandra Roodoo rogari janera jendra Roodoo rogari rogue means rogue means coronavirus बीमार और रोगारी जो रोग को निकालता है उसको क्या बोलते हैं डॉक्टर वेद रोगारी होते रोगारी था लेकिन वह राजवेद था बड़े-बड़े गुजराती सिखता है ना पॉस रोगारी तो भी यह उस्तक सिखना से गुजराती लोगों को जिसको गुजराती अच्छा सिखना है एक राजवेद था लेकिन सामान्य नहीं पॉस लोगों को कल्यात करता ता ना वो डॉक्टर पंकाज नरंफ बड़े बड़े-बड़े लोग को को देखता है तो बड़े-बड़ेलोग को देता है तो बिजी बहुत हो जाता है appointment appointment स्राइब स्राइब रांदेवू सब्देवू कि इसको मिलना है वह बुलाया उसे ए बीचारा बहुत विज़ी रहता है बगवान का भक्त लेकिन मुलाकात के समय में से बाहर नहीं आता है तेने समझी ने करयो सत्संग बजे स्वामी स्री जी ने अबंग करता स्मरन स्वास उस्वास तू तो अंतर दर्शन्नी आश बगता अच्छा था लेकिन वेवार में इतना डुबो दिया था तो यहां निश्कुडवान स्वामी में एक सीख देते हैं कि तुम बेवार को इतना प्रधन्य मत देदो कि चत्चंग रह जाएं काका जी बूलते थे कि दिन में कुछ भी हो जाए सुबह में आधा गंटा सामको अधा दून कर दो लेकिन काका जी बड़े श्याने थे सुबह रहरा गंडा और सामको अदा गंडा दून कभी अच्ची होगी को ऑःज्वात को भावना में थकलिपा जीती तो भागवत के ग्यारवे अध्य की कता है उसमें यह दत्त भगवान की कता है दत्त त्रे की चोबिश गुरु किया ना उसमें दत्त त्रे भगवान यहां बेड़े थे एक संब्री आई संब्री का खोराख मास का लोचा है तो जैसे उस 주's there मास का लोचा उठाया और गई उपर उड़ी तो उसके पिछे 10 संबडी लग गई संबडी में स् इगल फीमेल इगल आयती बहुत उपर उठती है न 10 संबडी उसके पिछे लग गई क्योंकि क्या था उसके पास माल था मास का लोचा तो धडम धडम भलम सब पहस काउँ bạn काओं काओं करते करते उसके पिछे लग गई दूर से वो लट्तातरे भगवान देखते हैं संबडी ने आइडिया किया कि लोचा के लिए मेरे पिछे पड़े उससे लोचा इफिक दिया जैसे लोचा फेका सब सब्डी नीचे वो बिचारी उपर मस गुमती रही उसके उपर से लट्तातर ने सबल को गुरू बनाया अगर बग्वान रखना है तो दुसरा सब चोड़ना पड़ेगा कितनार फसकलास रही समजर्द Safe को भी गुरू बना कि वही ये संबड़ी से मुझे ये सहिखना है कि जैसे मास्ट का लोचा छोड़ा खिराक करता सब चरु भग गई और को आप छोड़ देंगे खली वगवान करो कोई तुमको चांच नहीं मरेगा कोई तुम अरहा चाहां नहीं करेंगा को तुम्पट जब तक वहवार का लोचा हात में रखके हम घुमेंगे तब तक असांती रहने वाली है और राम चंदर को ऐसा ही हुआ और इसको मिलने का अज इसको देखने का है असांत रहने लगी बैचेन हो गए असांत हो गए अनेक विरित प्रवुष्ति के लिए वेवार में बड़े-बड़े आदनी को मिलना तो रामचंदेजी को दुख दुख होने लगा अरे रे मैं कितना अगना नहीं हूं इस्वामिना भगवान मिला मैं सत्संगी हुआं मैं भगवान तो याद करता ही नहीं हूं मैं त कितने भक्तो अलगतो उस्थो में जाते हैं समया में जाते हैं इसको मिलते हैं उसको मिलते हैं मैं तो कूछ नहीं करता हूं दर्सन का भी समय मैं निकल सकता नहीं हूं इसका ऐसा करके वो अंतर में वलोपात करने लगा अंतर में दूख करने लगा अभी मैं क्या करूं मैं क जो संबड़ी ने लगी जैसी जंकना वो जो विजे स्वामी अपने को इसका भागवत का एक्जेंपल देते थे थे ना हाथी को पकड़ा और हाथी पुकारने लगा ये महराज बचाओ बचाओ क्या बोलता है बुला कर याद को तेरी पड़ा दुनिया के लालच में मगर के जाल में चारों तरब से मैं फसाया हूँ नचर भर देख ले मुझे को शरन में तेरी आया हूँ ऐसा राम चंद्र भगवान को पुकान लगा कि ये महराज अब ये मेरे को ये हो गया है मैं क्या करूं गृत्ति लग गई देको तुमारी गृत्ति भगवान में लगनी चाहिए महराज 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 भी वही मोमेंट का रा देखते थे उठी जट उगाईड द्वार आईवाहरी मंदीर मोजार दरवाजा खटकट आया उठो उठो कौन है तो बोते हैं मैं स्वामी ना भगवान अच्छा नक आप कहां से प्रभू तो क्या आपको बेचे नहीं हो रही थी ना आपको वलुपात हो रहा था आपको अशांती हो रही थी मैं आपको दरसन देने आया हूँ है के नहीं हमारा आपको कुह भी ऐसा होता होगा ना कि इसका फोन आ जाएगा कोई वाटसअप म margin आ जाएगा बहरत भय की कोई मिनना भगवान खुद दर्संदेर आते हैं बो जैसे रामचंद्र भगवान सबरी को मिलने सामने से गये दो को भरज आ भगवान नी गरज प्रभु हे दयाना सिंदूतें ओशियाडा तई सामने भग को मिलने के लिए चल मैं मैं आता हूं बस तूनी आ सकते हैं तो मैं आता हूं जैसे सबरी को मिलने गया ऐसे भगवान रामचंद्र को मिलने आये जो निश्टा सच्ची है बहुत दर्संद देने को आते हैं भाई दिराज तो खूस हो गया आओ आओ उजन किया अर्चन किया महराज में आपकी सिया क्या सेवा करूं महराज बोला सेवा करने का टाइम नहीं है मैं तुमको खाली दर्सन देने को आया हूं तु दर्सन दे ले नहीं महराज आप रुक जाओ आधी रात हो गई आधी रात तो देखो कैसे भगवान है कहां भगवान होंगे जेतलपूर बरुड़ा और कहां ये भक्त और आगे तो रामचंद्रवेच को दिविया सरुप्षद दसन दिया और उसके मन में सांती करती जो करता था ना करता स्मरन स्वास उस्वास स्टूदो अंतर नी दसन आस कहे बहुविती गया दन नती थयो मने दरशन नती जवातू मेतिया सूधी एवो राकोचे वेवार दुधी मैंने ये जान बुचके इतना वेवार बढ़ा दिया है कि मैं नहीं जा सकता हूँ एम सोचे गणू गणू मन हवे क्यारे था से तरशन एम संभारी सूतो ठोलिये कहे नात कमाड खोलिये उठो राम चुद्र सुनी साद प्रभू प्रदार्य र्याप्ते अहलाद अहलाद जनक्ठती माँ वाँ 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 मोद माँ उठी जट उघाईडी उदार आईवा हरी मंदिर मोजार कोटी कोटी सुर्य समान सोबा कही न जाय निदान सुख सागर मय चे मुरती देखी दुखर यू नही रती एवी संगे इंदी रा सोपानी खान कवी कोडे न थाय वखान न कसी खासा जाचन गार सोबे नात साथे सी अपार कहे राम चंद्र जोडी हात की दो आज कृतारत आज मारा भाग्य मोटा माहराज थया अलो किक दर्शन आज रहो कराओं रसोई तैयार प्रिते जमिये प्राण आधार त्यारे बोल्या नाथ मीठी वानिये अमे आया हता तारी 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 त्यान दी तारी खेंचत इसली में आयाओं नाथी जम भूमार उचे वड़ी करो दर्शन सरवे मड़ी दाई दर्शन प्रसन करी पचित्याती पधारी आरी रामचंद्र कहे दन्य धन्य थया आजमने दर्शन मुझा उपर अडड़क अड़या परचो परचो जे प्रगट मढ़या देखो एक बख्त के लिए साथ में वाइप को भी बला दर्शन कर ले अमृत बेन उसका नाम था उसको भी जगाओ उसकी नोकरानी थी किंकरी बोलते हैं किंकरी किंकरी में इस नोकरानी नाम था जमना तेरी किंकरी जमना को भी बुला उसको भी बुलो दर्शन कर ले एक दर्शन में भगवान ने सबको दर्शन दिया उठाया बक्तक बगवान काली बक्तको दर्शन देके बैठे ने देते हैं बात आगे चलती है बात का दोर आगे चलता है और भगवान एक दिन की और बात क Perthandra के घर की भगत के घर की चिंता भगवान को है, मेरा भगत क्या खाता ओगा, अब अपना यह होगा होगा, अहन्डेड पसंन स्भ्रामिन भगवान के Breakingide ॥ मेरे भक्त क्या करते होंगे मेरे भक्त कहां जाते होंगे उसको चिंता है दूसरी वह्दराज की बात है सुनू ओ परवुड़ती वाले भक्त के रातरी का समय था वहिदराज का ना, पत्री का नाम था अमृत बेन वो दोनों घर में सोते थे बाहर उस्री में उनकी नोकराणी किंकरी सुत्न जमना सुते थी अनन्द कोटी ब्रह्मान का वहिवट समालने वाला भगवान अपने भक्तों के भी चिंता रखते हैं वो सब वहिवट समालते समालते अपने भक्तों की रक्साद, दोड करने के लिए दोड की आते हैं, कहां कोटी ब्रह्मान के विवार, अनंत कोटी ब्रह्मान, और एक भक्त के वाँ इतना प्रसमुद। बगवान को खबर थी कि घर में छोटा बड़ा काम हो तो किसके जगाड आई उसके घर में आग लगी थी तो बार नोकरा ने शोई थी तो एक किंकरी उठ नोकर को जगाई वो जमाना का नोकर का बगार बड़े कम था लेकिन नोकरा नी बहुत भागे सालिए होती है अपने ढरां आपने ड्राइवर है यहां काम करते हैं? ऑटे किंकरी ने का यू जाग तिन्हे जाग प्दुनरु कि तो उठी नहीं, नोकर जिवाज होए, नोकर तो गरना धनी देने काम करू, नोकर देने काम, नहीं करू, हमको नोकर में क्या होता है, होगा, ठीक है, देखते हैं, मेरे बाप का क्या जाता है, नोकर प्रदीट्यूड, यह मेरा है, मेरे नुक्षान होता है, यह ओनर्ड़ जबरत, यह शीख देते हैं, कि वी होगव टू ओनऱ् अत्रीट्यूड, वी कि नोकर देखते हैं, बाप को अच्छे पड़ा है, तो अपन उठा लिया, that is owner's attitude मंदिर का नुकसान होता है वो मेरा नुकसान होता है समय ना बगवान बेटे थे गर्ला में और बगतों आते थे भजन बगती चालो थे खाता चालो उसमें कोई वहां बेटता नहीं था एक जगा एक कुत्रा कुत्ता मनमूत्र कर गया था खिरम हो गया था डी तो सब लोग बोलते हैं कुत्ता ने खिरम किया किसी ने पन अच्छा किया और उठाए ने उका खाचर आया अरून भई जएसा वह उका खाचर ने वह साब किया साब करके जखा किया खुद ना धोके वाप moo किया तब तक खथा वरता धून सब खथा मुगया था तो सब लोग बोले कि उको अब लेट आया देखो उका लेट आया तो महाराज बोले गरना धनी हवे आई वा महाराज क्या बोले दे रियल पर संद रियल डीवोटी हैस कम नाउ दो तीन दिन पहले भरत बानी एक्जेंबल दिया था ना संग अवे आई वो कोई भक्त बीमार हो गया उसको ख्याल करके उसका रखके वो आया लेके तभी महाराज कुस हुए तो ओनर्स अटिटूड अटि अटिट भाज मुए प्रभान अम्रुध की चलो वह नहीं उठाता तो मिण ऊठाता हूं थो आले इसको भी घर वाली को उठा हूंचे थो भग्वान ने बग्वान ने अम्रूत को जगाया कि ऑम्रूत दूट और भाई तेरी घर में आग लगा है जुल कहे घर बढ़े च तमारू तने सूता लागे के मसारू तुम क्या सो रहे हो तुमारे घर में आग लगे उठो उठो तो अम्रुद बैने उसके हस्बन को रामचंद्रा उठो उठो आग लगी है अभी बड़ा आदमी फोर फोर बेडरूम फाइब बेडरूम तो देखना पड़ेगा ना कौन से बेडरूम में आग लगी है तो देखा तो बाजू के कमरे में आग लगी थी सबको बुलाया आग को ठारा अच्छा किया बट यहां उनको उनको हो गया कि देखो अपने भगवान कैसे है भगवान भगवान बोलता है मेरे को निन नहीं आती है मैं तुमारी चित्ता को तु किस्तुति करी कि है महराज अगर आप नहीं आते थे तो हमारी क्या हालत होती थी अगर आप नहीं आते थे तो हमको तो आज मौत आ गया था अधुभूत सहाई स्वामी ना भगवान ने करिये वह आख्यानी पूरा बूला है वो थोड़ा गई पुसरूप में गाते हैं पदर पोते सक्षात आईवा अर्धन निशा अविनाशी सहु सुताता कमाडवासी एनी किंकरी ने कईू जाग तारा घर माथ ही छे आग तेने जगाता वार लगाडी त्यारे अम्रुत बाई ने जगाडी कहे घर बढ़े छे तमारू तने सुता लागे के मसारू तेने जगाडी आवेद राज कहे जागो आईवा छे महाराज कईू जगाडी मुझने एम तही लाय सुती चुचू केम माटे जुओने बढ़े छे क्याईया छे अडगू क्यू लाग्यू छे इया पची राम चंद्रे जोई जोई लाय पोता ना घर माथ ही तेने ओलवी ने करी करी धन्य दन्य प्रभू प्राण पती जो नजगाडो दीन दयाड तो आयो हा तो आमारो काड तमे करी स्री महाराज सार अमे आव्या नवे अवतार इम कही लाग्या सब उपाय त्यारे हसी बोला हरी राय आज भक्त नी करवा सार अमे ली धो छे आवतार आज भक्त की सहाय करने के लिए भक्त का अच्छा करने के लिए आउत्यार लिया है ओ दो सो साल पेले लिया नहीं अब भी भी ओई चालू है आज भी जब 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 पीड पड़ी है मुझ पर रहा तू लगाए कांद मैं हाजर ही हूँ तुम बोलो हरी मेरे को पोकार करो तो मैं आता हूँ उसके लिए तुमेरा आउतार है कोई रीते दूखी ताय दास एवू न करूं कहे अवी नास माटे आई पोछे पर्चों में आज एम कही चाहिल्या महाराज महाराज करो किडित लेनें के लिए रूपते नहीं है अनने थेंक्यू थेंक्यू बहुत बड़ा काम किया हमको तो पहले थेंक्यू चिय ए महाराज को कुछ नहीं हुझ चलो काम हो गया भागो पामी आइस चर कहराम चंद्र दन्ञा धन्या सुखना Sumudra एए सुखनो समुद्र बाप प्रेबाप सुखनो दर्यो चिंता मनीनो रासी ऐसे ये भगवान का भक्त की घर की चिंता भगवान को होती है भगवान उसकी रहाई देखके बैठते हैं कि मेरा भक्त कभी मुझे पोकारूं मैं कभी उसको जाऊं मैं उसका रक्षा करूं और परचाही देते जाते हैं वही रामचंडर रखो और एक दुसरा चमतकार रामचंडर भाई बहुए के वहां हुआ तो रामचंडर भाई के पत्नी अम्रुद बेन औह जले भी बहुत अच्छे बना देती हमारे मिना बेंज जैसी जले भी बनाने का आना चीने तो क्या होता कि वह स्टाइल है वह आ जा जाए तो और अच्छा है तो अमरुत में को के सुद्ध़गी जलेबी बनाने कहा थी कि उसमें प्रेमभाव और सेवबा हो तो सुघंद भी अच्छी आटिया जलेबी हो रही है तो भगोण को जुझे भी लगाई जलेबी का ठाल लगा आए है बड़े मंदिरों में और वर्जिका पे थाल है न हरक्षै बड़ा बड़ा करते हैं और उसमें ज्रहादा रते हैं तो यह जलेबी एक थपी एक जलेबी इसको पबीस्तिस आठाइट चलेबी की तीन चार थपी हम लोग एक तो चलेबी एक रूटी एक दाले इसा नहीं है म कि महराज को सब को प्रसाद केने की इसताय यह तो जब यहाण को थालिमें से किसको यह दे दे इसको रोटी रोटी के उपर सभी राल के सेंडविच बना के देदेदेकर इसको पॉपड़ी का टुकड़ा देदेते तो जबी हम भगवान को थाल दराए कहां गया पुजारी तो बड़ा रखने का बड़ा बड़ा भगवान को प्रसादी देने की आदत है तो रामचंद्र भाई ने और अमृत बेन ने फस्क्लास बनाई और जैसे जितना बड़ा थाल उतनी बड़ी रिद्धी शिद्धी ऐसी आठाठ थप्पी रखी भगवान को थार दराया खुद रामचंद्र भगवान खुद बेड़का जमो थाल जीवन जाउवारी दोवूंकार चरण करो त्यारी जमो थाल जीवन जाउवारी आख बंद कर दिया बेड़ गया महराज ने शानपट आके ओ आठ जलिबी की थप पिछ ने उठाई उठाके महराज च लगे जैसे रामचंद्र ने आग खुली तो आठ जलिबी गया अभी वो सुत्ता है कि साली खाली खाली जलिबी क्यों लिया बगवान ने दूसरा कुछ देखाया बगवान कौन लेके गया होगा क्या हुआ होगा उसका मन सोचते लगा बोला नहीं लेकिन हुआ चमत का वहां तो क्या हुआ महराज जरीबी उठाई और गया जैसे कोई मंडल चलाता ने चितरा बेंजे से मंडल चलाते उसको दे दिया के ले बई प्रसादी महराज ने खूद रखा नहीं वह बाई को दे दिया प्रसादी वह बाई ने महराज ने दिया है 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 सबको दे दी तो प्रसादी गुमती गुमती एक प्रसादी रामचंद्रबाय और अमरुद बास आई तो बोला कहां से आई तो बोलत कि वा महाराज वा उतने थाल खलाया और रामचंद्र भाई को खुश हो गया परमान हो गया तो ये परचा भी हम सुनते हैं वड़ी एक दीव सनी कहूं थयो परचो सांबर जो सहूं तेड़ वा जम्ब आईवा खेर मराण कैरो ठाकूर अरते थाल साक पाकने जले बीजे हा भड़ी थाल देरो आगे तेह आवी जमिया जीवन प्राण प्रभू पोते प्रगट प्रमान जब जब हम बगवान को थाल कराते हैं बगवान हमेशा जरूर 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 अंदर जो भाव होता है नो भाव खीच लेते हैं तुमको लगा कुछ कम नहीं हुआ इसा नहीं कम भी होता है गोगी मारत नहीं थाल कला है कुबर भाय के वहां भाव नगर में आज हरे एक चीज के अंदर जो रस होता है और रस भगवान लेता लेता और लेता ही है जमी आठ जले भी जली दी एक हरी जन बाई ने दी दी कहता गयाता वैदने गेरव आज जम्य आमे सारी पेरव थाड माति लाइ वो छो प्रसादी जो ही जले भी सारी चेस्वादी काका जी को भी वो बकुला में है न जंदरकांद बाई बेशाई कहां भाई कहां वडाई वो काका जी के ले लेकर रादाते अरुन बाई और बापुन नहीं होए ऐसे दरह जल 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 लग सब्सक्राइब निकाल के खाले देते हैं जले भी काई बेड़ी थाया सभू बाई वहची आप जो मंदिल माई आपी महाराजे प्रसादी जेह बाईये बाईयो मावेची चेचे तेह हवे वैद तनी कहुँवात थायू जे मते मते साक्षात बेठा जंबाचारे मराड रामचंद्रे संबाड चे थाड आठ जले भी ओची जताई समझा मनमा वात न कही पची प्रगट वात ये थाई त्यारे रामचंद्रे पन कही एवी हीतनों कहमत कार पामयो रामचंद्र बहुवार पड़ी एक वात चे अनूप सतसंगीने चे सुकरूप और एक परचा और वो भी किसको इसको ही देते हैं किसको रामचंद्र को रामचंद्र पर आज भगवान और गोड हो गए भगवान इतने खुस हो गए कि मैं तुमको आज परचा के उपर परचा परचा के उपर परचा देने वाला तो रामचंद्र को जलेवी के परचा के बा अभी एक दुसरा प्रच्च की बात आई स्वामिनान बगवान जहां जहां गुमते थे जरियान का जामा मात्य मुगट भाग कसुंबल वागा खेस सब पहन के गुमते थे तो राम चंद्र को हुआ कि अभी अपून महाराज के लिए अच्छा कज गिफ्ट लेके जाते हैं तो उसके लगए क्या लेगे क्या करे क्या करे जबी गुरु का जन्मदी जाना है तो हम लोग भी सोचते हैं गुरुच को कि गिफ्ट देवे गि लेगे जावे तो महाराज भी खुश हुए अपना भाव पोचे और अपनी सेवा हो जाए ऐसा सोचने लगे उसकी बाई को पुछा अमरूत बेन को अमरूत बेन को थोड़ा जरा तेको यहां महाराज डिस्प्यूट हुआ अमरूत बिन बोले विजरा भाइट वाइट ड् बेंते हैं रामचंद्र को बिच्छा लगा कि भगवान को देयो तो बेस चीज दिए थोड़ा थोड़ा अंडुकुंडुक्या देने का दियो तो बेस दिए तो बलता है कि जरियान का जामा करसुंबल रंग ना अपने पेरावी ने मुख लिए तो मन्वेद हो गया मत्व अंडुकुंडु चलेगा ऐसा करके दे देते हैं अचा नहीं एक जिका मंदिर हो रहा था सब बक्त को बला आप आपके घर पर जो कोई बरतन-बरतन है ओ देओ तो सब तुटली हुई थाड़ी सानसी चले नहीं ऐसी सानसी अटली हुई चमची और सब देया तो मंदिर का म मोरल अब दे स्टोरी इस कि वाटेव दे बेस्ट इस दैर देडी ओफर तो गॉड मंदिर में कुछ बाकी रहे गयों बाकी हरे ओनी आपो आपो तो बेस्ट आपो इसा भाव रामचंद्र का था उबाई का भाव ऐसा नहीं था तो देखो वहां भगवान आए तो मंदिर का अरे घर का राच रचिला बचाने आए फरनिचर जल जाएगा गादी जल जाएगा और यहां क्या बचाने को आते हैं बगवान कि ये मेरे भक्त में डिस्प्यूट हुआ है फरनिचर जल गया तो वांदा नहीं पर ये दोनों के मन में डाग रह गया तो वो तो मेरे को निक ये बात चलती थी तो उतनी तेर में महराज एक बार उसके पढ़िये में उसके गाउं में जहां घर अथा उसके सामने बड़ा एक ग्राउंड जैसा होता है तो वहां आगे और ओक किंक्री को बुलाया जम्ना भैको एई दारी भाईने बुलाओ जर्यान का जामा कसुमल दर्सन कर ले क्या तू वागा के लिए रोती है ऐसा वागा करके भिज दे आइसा करके महाराज वापिस अद्रश्य को यह भाव जगत है अगर भाव होगा तो भाव वाला आदमी सच्ची माने गां तो वो लेगा ने ने तुम लोग तो खाली-खाली बोलते रहते महाराज आया महाराज गया ऐसा क्या होता है बट जो भाव वाला आदमी भावे भाव ना कीजिए गोपियों का भाव था यहां भी एक भगवान जबरदस सीख देते हैं शीक गनानमार्ग में तुम नारी को यह करो वो करो यह सीखो वो गनानमार्ग में जाओ यह पढ़ो वो का भगवान में तुम एकदम लए हो जाओ लीन हो जाओ AltLean श लह बबसे कादी बोर्त है कि अजब तुम पु beersy इसको पैचान है हरक्षी का फोन आया मास्ट्र का फोन आया ऐसा आवाज पैचान ना मंगता है तो हो फोन करेंगे तो तुमारी आवाज भगवान पहचान जाएंगे कि इसका है इधर तो फोन भी नहीं किया था लेकिन भक्तों के बीच में डिस्प्यूट नहों तो महाराज खुद आए और महाराज बोले कि एक काम करो भई तुम्हें हमें ये डिस्प्यूट पसंद नहीं है हमें पसंदे तो सामने से बोल गए ऐसा करो ऐसा बना कि मुझे पहना हो तो बाई भी एकदम खूस हो गई खूस हो कि हम फिर भजबन को बोली रामचंद्र को रामचंद्र रामचंद्र आप जो बोलते था नहीं बात सही है वाइट नहीं अपन कसुमल वागा जर्यान जामा उस बना के दिया महराज भी खुस हो गए उनके महीने मन में भी शांती हो गई और उनके मन में भी जलगा कि जो डिस्प्यूट हुआ था जो मन में लेकिन भाव चाहिए भाव से भाव तुम बोलेगा कि भगवान को एचे भगवान को चाहिए नहीं एक भगवत की कता होती थी तो उससे सुदामा का तांदूर की कठाई तो दूसरा एक बhen तेण तीन पस्टम्डोरी बना के ले के हेलो महराज उसने सुदामा तांदूर में सवना का कर दिया ता, नावी मेरा भी सवना का कर देना तीरी तीन पोटली में थोड़ी सानु उसका पूरा जिन्गी का भाव पूरी जिन्गी की कमाई और जो था सर्वसवकार पढ़ किया था जो उसके पास था वो सब दे दिया था तभी उसका सोना का किया तुम मुझे यू कांट बाई गॉड तुमको भगवान को खरि तो भगवान प्रेम से वस होता है बगवान पैसे से कोई दूसरा से वस नहीं होता है बहुत सारे उसमें हैं बहुत सारा बाद भी उसमें हैं लेकिन उसमें हम नहीं जाएंगे और आज यह बाई को जो हुआ वो हमारे लिए भी ऐसा है कि हम भी अभी जो भाव करेंगे जो वागा सुंद्र भगवान को पहनाएंगे प्रेम से अरपन करोगे खाली हरक्षंद बाइक जांबू बोलते था न कि तुम्हें इसा भाव करके लाओ मैं खास जांबू मेरा जांबू भगवान और शुत्म नारायन खाने वाले हैं तो जब भाव से लाते थे तो काका जी सब जांबू खाजाते हैं तो किसको दे देती है का काजी कैस्टाल दी दूब अब बैम से प्रेमि जनने वसपातरीयों प्रेम निप जे बाग बगीचे प्रेमन हाटे वे चाहिए जो प्रेम बगीचे में बीचता नहीं है आधा कीलो प्रेम लेक्याओ पांच जार रुपय का प्रेम लेक्या हो आज देखो रहा कितना जबर्दस दुनिया में भी है मोदी तुम कुछ भी बोलो लेंद डिसिशन केम कि वेदर यूँ वांट तो गो फर एकनोमी और मनी और हुमन यह सिलेक्ट दुमन तो आज कितना के ओस है तो एक दुनिया को जबर्दस मेसेज है यह जो बड़ा बीमारी आया है उसमें भी एक आज ओफिशली सुप्रिम कोट ने भी मोदी को बुला कि भी यू टेक हेलप अफ और रिलिजियस इंस्टिशन सब को बुलाओ लेकिन यह सौल करो तो यहां लंडन में अमेरिका में जितनी भी स्वामी नान की संस्ता है सब संस्ता है फिसिकली भी जुड़ी है प्रेमबाव से जुड़ी है और प्रेयर से भी जुड़ी है तो आज स्वामी नान का यह भाव पूरी दुनिया में पूरी विश्व में कि यह एक सेक्ट यह एक कल्ट ऐसा है विच बिलिव इन दे जॉय ऑप अदर्स लाइस बैगो और वही परमेंट रहने वाला है वही भाव परमेंट तो ऐसा महराज को इस वफसक्लास वस्तर पहनाए और महराज को वस्तर पहन के अपसा सिर्वाद दिया और खुस किया ऐसा ही एक दुसरा अख्याने वो ले ले लेते हैं फिर दोनों साथ में गाएंगे बरुडा के सुभाराम सास्त्री मेरे खाल से वरतल का एक प्रस्थन भी है सुभाराम सास्त्री का बहुत चुस्त सट्संगी दे संजोग वसाथ उनका लड़का बीमार होगे इतना पका सट्संगी दाता मन कर्म वचने हरी दास करो महराज न विश्वास कुछ भी हो जाए महराज का विश्वास लगे नहीं ऐसे पंडित थे महाविद्वान थ ठॉड़े-ठॉड़े वचने मन क कर्म में वचन में नहीं होता है को कर्म से नहीं होता है लेकिन यह तिनों से हरेक वहन की आगना कर्म सथे पालते थी शास्त्री जी मान कर्म वचन से भगवान के सच्चे भक्त थे एक दिन उनका पित्र बिमार पड़ा आई सुकी रेका खतम हो गई उगे लास्ट स्वास देने लगा तूटी नाडी ने नराया पान बोली न सके नहीं ओड़ा खान पितना स्बसक्राल लगा है बोल भी नहीं सकता है और खान agar ने सकता है तो इसका मतलब क्या हुआ बिभान हो गया है एक आब कोली लेकिन पैचान नहीं सकता है अङसा हो गया कि इसको पैचानता बंद्ध कुए के सबरा माराज जे स्वामी क्या करूँ मेरा लड़का लास स्वास ले रहा है मेरा कोई अगरा नहीं है कि तुम उसको जिंदा करो लेकिन आप उसको लेने को आओ वो मेरी भावना है तो खाली इतना पोकार किया तो महराज प्रगट हो गए महराज बोले आप बोलो तो धम में लेके जाओं और आप बोलो तो रेन दों क्या करूँ जो आप बोलो बोलो तो महराज बोले नहीं आयो उसको खतम हो गया हम लेके जाएंगे लेकिन माा यप साथ में थी मा का तो मा दिल होता है न तो मा ने बोला कि माराज रहे तो सारू इसी बात हुई थोड़ी तो माराज़ के साथ माराज अक्ले नहीं आई थे मुक्तानांसवामी यह सब शंतों को भी लेके आये थे अभी सुभाराम सास्तुरी मुक्तारान स्मी का फ्रेंट था, उसको पहले मिला हुआ था, तो महाराज ने बोला कि महाराज जाने दो, मुक्तारान स्मी बोला कि मैं तो महराज के साथ जाने वाला था लेकिन महराज मुझे यहां रखे गया और मुझे बोला तेरा पपा मामा की चाकरी करना मेरा भजन करना तो सुकी होईगा महराज मेरे को आशिरवाद देखे गया तो वो दोनों अख्यान पढ़ लेते हैं और बाद में भरत भाई का अख्यान लेते हैं अरे वड़ी एक वात छे अनूप सत्त संगीने छे सुकरूप राम चंद्र नी भारजा जेह भारज्या मिन्स वाइफ क्या सबना है भार्या भारज्या राम चंद्र नी भारज्या जेह कहे राम चंद्र प्रत्य देह जासु उच्छव आपने जारे सुसु पूजा लई जासु वाका वाला है कहे राम चंद्र ते संबडी करसु कसुंबी पोसाग वड़ी कहे अमृत कसुंबी वसन नात पेरे छे कोई कदन स्वेत पोसाग पेरे छे जाजू माटे एवो करावो तो काजू क्यारे राम चंद्र कहे सारू थासे जेम महाराजनू धार्यू साम का समय वित्यो चे दिन संध्या टानू संध्या समय पधार्या धिना जीवन सारो पेरी सुंदर सुवाग जामो जरी धरी सिरपाग साल दू साल सर्वे कसुंबी फूल हारे रया ब्रंग जुंबी तेनी पाडो शन एक बाई दिठा तेने चवटा माई चवटा उपर फडियानी आगड चोड़ा मा तेने ना ते वात एम कही केजे अम्रूत बाई ने जई तू कहती ती कसुंबी वसन न थी पहरता जग जीवन ते पहर योचे में सर्वे आजे केजे कायूचे एम माहराजे हमारी साहे लेते हैं क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ है खाली मन में विचार हुआ कि खरो महराज नो विश्वास तेनो सूत नो आईवी यो काड आव्या तेडवा पो तेद याड तूती नाडी ने नरया प्राण बोली न शत्ये नई ओड खाण एवो दिठी रूत पाराम ज्यारे करिश्टूती महराजनी त्यारे सुनी नात तयाचे प्रसन आनुत जावू नहीं तन एम कहीं ने प्रगट थया करी हरी जन पर दया दीदू धर्वने दर्शन दान सहु कहे धन्य अरे भगवान इसा भगवान अच्छा इसा भगवान अच्छा बले पधार्या दीन दयाड आज अमारी लिदी संभाड कहे नात तारा सूत काज आव्याता तेडवाय में आज पणा मुकी जाईये जीये अमे सर्वे सोकद जी देजो तमे एम कहीं ने अद्रश्य थया जन जोई आश्चर अपामिया पछी सूत तेनो ते अवारे थयो बेठा पतारी थी त्यारे कहे आव्याता तेडवानात उन्तो जातो दो महरादी साथ पणा मुकी गयानात मने एम कहीं चेवात सहुने सुनी सर्वे पामिया आनन्द कहे धन्य स्वामिय सहजानन्द तमे आपयो पर्चो आदयाड नाती जीवाईड अमृतक बाड वसी दर्सन दीदा सहुने राक्यो मनुष्य नी हार्म मने एम कहीं सोरारा में जारे लाइको निस्कूडानन्द तेवारे मैं निस्कूडान स्वामिय केचे मने सुवारा में किदू एट्टे में आपर चो लेखो इती स्री मदेकांतिक धर्म प्रवर्तक स्री सहजानन स्वामिय सिष्य निस्कूडानन मुनी विर्चते भक्त चिंतामनी मद्ये स्री जी महराजे हरी जन्य परच्चा पुईरा ए नामे एक सोने चुमालिस मुप्रक्ण समाप्त बुरु सहजानन स्वामी महाराजनी जै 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 तन्मूलाक्षर युक्तमेव सहजानन्दम् चवंदे सदा जैनी अम्रुतवानि तो वैरै साक्षात्माई मारुपे जैनी ब्रामिस्तिति अहोली नकरे सुंबव्यक्षर पदे सरणागत निजाल्प जीव सहुनास्रे आर्थे तत्पर रहे काकासने अलसिंदु दिव्य विभुने हैयू तो बंधन बलो सैजान स्वामि माराज नी जै अक्सार पुर्सोतम माराज नी प्रत्यक्षदाम दामी मुक्तो नी जै गुरुहरी काकाजी माहराज गुरुहरी पपाजी माहराज बंधु बेलडी सताब्धी महोत्सवनी सर्व गुनातीत स्वरुपोनी आज के अनन्द की सदगुरु देव की वक्त चिंतामनी पर्चा प्रक्रण पारायन की अंतिम स्वास सूधी सकल धीवनना को आई जाउंचे तारा अल्पस बंधमा बड़े पड़ आपने अति सयग मेचे ते करावी ले जो मारी पासते जक्षने रुची जाग्रत रहे मारी अंतरनी अर्पो साक्ति सरवेने कदिलती स्वामी ए अखंडर हो अंजली आह स्विकारिलू बहुत अच्छा स्वामिनान भगवान का ये सब परचा प्रकरण निश्कुडानन स्वामी ने कितने सारे भगतों का सब लिखा है एक एक प्रकरण में चार-चार भगतों का पांच-पांच भगतों का छे-छे भगतों का एक एक भगतों का पांच-पांच प्रसंग ऐसी तरह से लिख के इतने सारे प्रक्रण बनाए कि इतने भक्तों को महत्म समझा होगा भगवान के भक्तों का महत्म समझेंगे तो भगवान राजी होगे भक्तों का महत्म वो हमेरा स्वामिनान भगवान के समय से ये चल रहा है इसलिए जो बताया कि वो कांटा चुबा था और संगा रहा था तो जबी वो कांटे वाला लड़के को उठा के वो आदमी लेके आया भक्ता लेके आया तो बोलते अभी मेरा संगा आया बगवान में तो इसी तरह से भक्ता का साथ में रस्बस था भक्ता का जो प्रोब्लेम है भक्ता के मुश्के लिए उसके साथ में यह हो रस्बस हो जाओ स्वामी जी एक बार जा रहे थे इसाथ कार में और रास्ते में हाईवे पे बहुत लोग खड़े थे और स्वामी कार में जरक ऐसा सो गए आँख बंद हो गई थी और जैसे ही कार वहाँ आई सारे भक्ता इकठे थे ड्राइवर ने बोला और गाड़ी आगे लेके गया स्वामी बोले वो लोग गए के बोलते है मेरी नीन से ज़्यादा वो भक्ता को दर्सन होए वो है वो खड़े थे उदर तो मेरे को जगाना चाहिए बोलते है स्वान के भक्तों की कितनी ये है वो निश्कुडानन स्वामी ने किया और इसलिए आज प्रचा प्रक्राण कितने संतों ने गाया है ये प्रचा प्रक्राण और भक्ता चिंतामनी का ये एक विसिष्ट अंग है निश्कुडानन स्वामी ने एक के बाद एक के बाद एक परचा लिखा है और सामान्य भक्तों का परचा लिखा है बड़े-बड़े राज्यों वाले का उसका भी परचा लिखा है सास्त्रियों का परचा लिखा है वहिदों का परचा लिखा है सब का लिखा है खली यह कि ज्याती के अपने ही उसका नहीं लिखाए सब सौमिनान भगवान के समद्ध में जो जो आए सब का उसने स्टडी किया और परचा लिखाए तो यह आज परचा है उसकी आगे की आगे बात करते हैं यह सब पर्चा है वो बरोडा के लिए ही है बरोडा का ही भक्तों का पर्चा है जबी गोपान स्वामी का पर्चा है अब आद में जो भी सब पर्चा है वो वडोद्रा के सब भक्तों का है वो भी एक विशिष्ट था है और ऐसे वड़ोद्रा के एक भक्त उसका परचा गाते है वो बोलते है वड़ी शहर वड़ोद्रे करिजननी जीवने सार संबड़ा मूसं से पसु सव सुन जो नर नार सामर्थी पोते स्रीहरी आज वावरे छे अपरी मीमित ते कही न जाय कोई ती छे एवियलो की करीत आगे परचा पूरिया जन हे तेलही अवतार पण एत कीरित आजनी छे जो परम पार कई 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 ये क्या लगी एक जीबे जस पार पण जे आवे मारी जान मा करू कई क तेनो चार मैं कितना बोलू एक जीब से मगर जो जो मेरी जान में आता है वो सब में लिखता हूँ एक द्वीज भक्त छे दक्षणी कहूँ वात हवे तेह तनी नारूपंत नान चे तेनू नाम करे राज समाज नू काम नाना वड़ोद्रा में राज्यकारबार सम्मालते थे गायकवाड सरकार के वो बहुत निजी थे ऐसा इतियास में भी आता है हिस्ट्री में और नारूपंत नाना वो भगवान के भक्त थे जनरली क्या होता है कि जो ये राजकारण में होते है वो बोलते कुछे करते कुछ और उसके दिल में कुछ होता है ऐसी तरह से जीवन जीते है वो राजकारणी ऐसा बोला जाता है राजकारणी का बहुत अच्छा इसा सब ये प्रसंग है एक राजकारणी का वो इंटर्वु ले रहे थे कि बई आप आपको टिकिट देनी चाहिए कि नहीं देनी चाहिए ऐसी बतरह से सब पूछ रहे थे उसको तो सब का इंटर्वु लेते थे पहले का इंटर्वु लिया बोलते इतना प्लस इतना प्लस इतना कितना होता है और ऐसा कुछ कुछ पूछा तो उसको नहीं समझ में आया तो बोलते जाने दो नहीं तुम से नहीं होगा दूसरा आय तिसरा को प्रस्ण पूछा उससे भी difficult पूछा तिसरे ने बोला आपको कितना करना है ओ बोलो इतना मैं कर दूंगा तो कि हाँ तू बराबरे राजकारण के लिए उनको टिकेट दे दो इसे राजकारणी का ये होता है तो इसा राजकारणी था मगर ये भगवान का भक्त बना और जब भगवान का भक्त बना तो बोलते मैं भगवान के लिए भी काम करूंगा और राजा के लिए भी राज्य के लिए भी काम करूंगा और इसे भक्त आज बहुत है आज नरेंद् मोदी है तो देखते हैं तो करते हैं राजकारण का भी काम करते हैं और अपना ये भी करते हैं देश के लिए जो करते हैं वो अलग तरीके से करते हैं वो तो राजकारणी बोला नहीं जाया इसी तरह से कर रहे हैं तो ये बहुत बड़ी बात है और राजकारण तो ऐसा एक ब सही है, उसकी वाइब भी ऐसी निश्चई वाली थी, और वाइब को भी ऐसा निश्चई हो गया था, मगर जबी भगवान का निश्चई सच्चा होता है, तो भगवान आते है टेस्ट करने के लिए, कि भई तुमारा निश्चई सच्चा है या जूठा है, कोई न कोई प्रो बल से जो जीता है वो ही निश्ठा वाला है हम दुसरा दुसरा धार लेते तो बलते बगवान का बल लेना वो बगवान देखते क्या करते मेरा बल लेता है या दुसरे का बल बहुत यह गहन बात है हैं मगर हम जब ही प्रसंग आते हैं तभी समझ में आता है हम को प्रसंग आते हैं ने तो करता कोई दूसरा ही मानने में आ जाता है और कभी अपना दोस दिखाई देता नहीं है वो सबसे बड़ी है कभी हम सो गए होगे हम कब बहुत बार बोलते हैं, सो गय हो गये, सुबह में उठे नहीं जल्दी, तो क्या बोलेंगे? आज एलाराम नहीं बजा, अरे, तो एलाराम को दोस दिया, तूम नहीं उठा ओ नहीं, एलाराम बजा नहीं, तो यह सब ऐसी बात है, मगर यह भक्त, एक द्वीज भक्त छे दक्स करे राज समाज नू काम, एम करता था यो सत संग, चल्यों चीते तेनो अतिरंग, वडी एम समज्यो सुजान, मल्या प्रभू प्रकट प्रमान, रही नहीं उदारा निवात, तेने करी रहे रडियात, साचो समज्यों सत संग, बजे स्रीहरी करी उमंग, कहे स्वामी सजानन्द सत्य, तेह वीना तो बिजुव सत्य, एली अंतर मा गाठ पाडी, उखडे नहें केनी उखाडी, एम करता वित्या कैदन, आविव संसार संबंधी विगन, एनो सूत बापु नामे जेह, तयो मंद सरीर मा तेह, उसका लड़का था बापु, और लड़का बिमार पड़ा, एक का एक ही लड़का, और वो बिमार हो गया, बिमार हो गये तो सब का दवा कराएंगे, वो कराएंगे, मगर दवा लागू ही नहीं होती है, जब भी दवा लागू नहीं होती है, तो हम किस के तरफ जाते हैं, डोक्टर के पास, डोक्टर के पास तो दवा की, मगर नहीं होती है, तो बुआ, मंत्र, तंत्र, देव, देवी, जितने भी होते हैं, वो सब की और जाते हैं, कि क्या करें, मगर भगवान वो देखना चाते थे, कि भई इसको क्या हुआ है, अभी वो क्या करती है, उसकी जो वाइप थी, एकका एक लड़का, उसको दिल में ये हुआ, कि मैं भग नहीं रहेगा, तो इससे अच्छा, भले वो किसी से भी कोई मादर्या से, कोई तंत्र से, कोई मंत्र से अच्छा होता है, तो करें, ऐसी तरह से वो देवी की कोई आराधना करने लगी, ये कया, बहुत दिल से प्रार्थना करती थी, जो भी भगवान को करती थी, दिल से प बोलती है कि मेरा बहक्चे को अच्छा करो अच्छा करो अभी करने वाला में हूं उसके लिए तो भगवान ने साकसा दर्सन दिया दर्सन दिया और आये एक दम प्रकास प्रकास हो गया चारो बाजू अरे महराज आप तो कि महाराज बोले मैं तेरे लड़के को लेने को आया हूँ और मैं लड़के को लेने को आया हूँ साथ में ये सब संतगाण विगरे सब आये है और उसको आज मैं लेके जाता हूँ तो तो देवी उसकी मदर थी उसने एकदम महाराज के पाउँ पड़ गई नारू पंथे वो भी पाव पड़ गया बोलते है महराज हम तो आपके ही भक्त है आपको अगर लेके जाना है तो खुशी से लेके जाओ या आपका ही लड़का है हमको कुछ वांदा नहीं है उसकी मा बोलती है तो मेरा मा का जीव है इसलिए मैं देवी को बुलाता हूँ महराज नहीं जब भी बोला कि तेरे को जो देवी को बुला नहीं बुलाओ मैं इसको लेके जाओंगा देखता हूँ कौन तुमारे बच्चे को बचाता है वह बहां बोली भई हिसा नहीं है आप समर्थ हो सरोपरी हो वह सब बराबर है यह तो माँ का जीव है इसलिए ऐसा हो जया मगर अगर आपको यह बच्चे को लेके ही जाना है तो आप लेके जाओ उसमें मेरे को कूछ भी प्रोब्लेम नहीं है आप लेके जाओ जबी ऐसा हो गया बाद में महाराजे ने वो बड़े न्यायदीस है जबी न्याय होता है न्यायदीस होता है और जबी सब आर्गुमेंट हो जाती है बाद में न्यायदीस जही सा कलम उठाते है तो जो एकदम एक्सपर्ट वकील होता है उसको समझ में आता है कि अभी उसकी द्रश्टी कहा है, महराज क्या करने वाले है, यह न्याय दिश कौन सा न्याय देने वाले है, वो उसको समझ में आ जाता है, और उसको लगता है कि यह न्याय यह विरुद्ध में जा रहा है, तो वो न्याय दिश को लाष्ट में एक अर्गुमेंट बोलेगा, वेट, I want to tell you something if you've been allowed, आप मैं जी अगर अगर अगरो करो, तो मैं एक argument करना चाहता हूं, तो वो वकील, काका जी बोलते हैं कि यह जो मेरे भक्त है, ऐसे जो संथ है, वो वकील है, और ऐसे वकील रखना चाहिए, काका जी कुछ बोलेंगे, तो कांति काका आएंगे, वो उसका चेंज हो सकता है, वो बदल सकते हैं, तो मान भी जाएंगे, कि हाँ हो के, काका जी के पास एक बार इसा प्रसना आया था, कोई फंक्षन था, बेचर काका का विदाई समारम था, और काका जी भाई फ्लाइट, माना वदर जाने वाले थे, तो कांति काका आएंगे, कांति का काका पोपट भाई विगरे सब ने बोला, काका जी आप तो होने चाहिए, बंबे में फंक्षन है, और आप नहीं होएंगे, वो बेचर काका का फंक्षन हम उच्छा नहीं लगेगा, तो काका जी ने बोला, ठीक है आप बोलते हैं, तो चैंशल, चैंसल कर दिया काका जी, तो इसी तरह से वो लास्ट जज्मेंट लिखने वाले थे महाराज, कि मुझे मुझे को लेके जा रहे हैं। और जब यह जज्मेंट लिखने का सुरुवात करते हैं, तो वकिल बोलते हैं, ठेरो महाराज, ज्यायद इसको बोलते मेरी एक आर्गुमेंट सुनू तो आर्गुमेंट बोलते हैं बोलो क्या है तो बोलते हैं देखो ये लोक में संसार में दो चीज होती है ने वो ही ग्रहस्त भक्त के लिए सब कुछ है पैसा होता है मगर अगर लड़का नहीं होता है तो भी दुखी होती है और लड़का होता है और पैसा नहीं होता है तो भी दुखी रहता है इसलिए नारूपन नाना है वो ग्रहस्त भक्त है आपके अच्छे है अच्छे भक्त है और अगर ये उसका लड़का धाम में जाएं इसा नहीं हुई, ऐसा आपको बोलेंगे, और उसके लिए यही सब कुछ है, तो महराज आप थोड़ी दया करो, और यह बच्चों को जाने दो, उसको रखो, महराज बोला ठीक है, अभी संत बोले ने, वकिला ते इतना जोरदार होनी चाहिए, महराज ने एक्सेप कर लिया, ओके, जज्ज्वेंट, ऐसा ही लिखा, चलो भई इसको नहीं लेके जाना है, उसके पडोस में जो है न, उसको लेके जाओ, स्वामी नाराण का, पडोस में रहना भी बहुत भारी है, तो बलते हैं, उसके पडोस के आद, उसको लखके जाओ, तो फाइदा है, बाद में उ भक्त भगवान के घर जादामने जाने का किसको मिलेगा वो तो फाइदा ही है और ये बड़ा फाइदा समझ में आया तो बहुत बड़ी बात है मगर इसा करके ये नारूपन नाना का लड़के को रखते है वो बड़ा होके भी भगवान का भक्त बनता है और परम भक्त बनता है वो बापु बाई और बापु नाम का भक्त है वो बड़ा भक्त बनता है ये बात बाद में आगे इतियास में है सुत बापु नाम जेह थायो मंद सरीर मातेह तेने देखीने तेनी जनिता करी अंतर माती चिनता मारे पुत्र एक जचेह कोई रिते रहे ननी देह पचिते सारू समरी देवी सुत सारू अकडानी एवी नावी देवी आव्याय अविनास थयो कोटी सुर्य नो प्रकास अती तेज तनो नहीं पार बेडा संत हजारो हजार पची एम बोल्या महाराज आव्या बापु ने तेडवाकाज तेतो कोटी उपाय जो करे तो ये तारो सुत न उगरे माटे भैराव भवानी भूत समर्य जे राके तारो सुत प्यारे बोली छे एम ते बाही एनो भार न थी मारे काई माराज तमें लेवाई वाओ तो लही जाओ मेरे का उसका कोई भार नहीं है पण जीव जननी नो एवो तेनो दो समने नव देवो सुके तेड़ी जाओ मारो तन हुँ तो अती से चुप रशन एम कही ने जोडिया हाथ त्यारे बोल्या हता संत साथ माराज एने एक बाड़ तेने तेड़ी न जाओ दयाड़ संसारी ने तो एटलो सुक सुत वित विना माने दुख क्यारे एम बोल्या माराज नहीं तेड़ी जाए एने आज़ एनी पडोस न न जेतन तेने तेड़ी जासु कह जीवन पडोस में दिख रहा है उसको लेके जाएंगे हम आये है तो खाली नहीं जाएंगे किसको दो मेरा अकसर धाम में जगा खाली है उबरेंगे पची तेहने तेड़ीने चाल्या बहु लोकने दर्शन आल्या दीता सवे प्रगत प्रमाण थयू सत्संगी कु संगीने जान एम प्रगत परचो दई चाल्या भीजा बाड कने लई नई चानू ए प्रगत जानों कहे परचो थयो ए प्रमाणों कहे नानो जोडी जुग हात धन्य धन्य दिन बंदू नात तमे दयानी दिचो दयाड दिन नात दिन बंदू नात ये बगवान आप तो बहुत दिन बंदू हो गरीबों के नात हो आपने हमेरी रक्सा करी हमेरे बच्चों को बचाया धन्यवाद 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 दिया बाद में निश्कुडानन स्वामी और एक दुसरे भक्त की बात करते हैं वो भक्त भी बरोडा के हैं और बहुत सर्वरिया मामने बापु बाई और बहुत सुर्वीर है और ऐसे सुर्वीर है कि वो गायकवार सरकार की और से बहुत लड़ाई लड़े थे और इतनी लड़ाईया लड़े थे हैं कि बापु सिवा राम गार दी बहुत लड़ाई मार दी ऐसा लड़ाई लड़ने वाला भक्त था शुरुवीर भक्त था महराज को शुरुवीर भक्त पसंद है क्योंकि शुरुवीर भक्तों में ये हिम्मत होती है कुमारी होती है कि हम किसको भी कुछ भी हमेरे को काम, क्रोध, लोब, मुध, भगवान के वचन पालने में बीच में नहीं आएगा ऐसा सुरुविर भक्त की ये टेक होती है तो ये भक्त का एक प्रसंग है बहुत अच्छा प्रसंग है हम पढ़ते हैं मड़ी वात कहुं एक सारी हरी जनाने छे हितकारी एक द्विज बापु सर वरियो तेने संची ने सत्संग करियो जोई साची रीत संत वानी आवी प्रतित पोताने गणी वडी सांबडी संत नी वात तेने भांगी चे मननी ब्रांत थयो सत्संगी स्वामी नो करो बेप्रवाई शीपाईया करो जाली चे कमुए नव मेले सीरकर मालाईने खेले मातु आत्मालाईने रमे मातु आत्मालाईने लडाई करे के मरी गया हावे सु बांदो नहीं नीशक पट मती अती गणी कहुँ वात हवे तेह तनी एनो सुत ते राम सेवक तयो मांदो सरीर माचेक आवो समोयने अंत काड गरूडे चड़ी पध्यार्याद याड़ गरूड के उपर चड़ के आये है उसके बच्चे को लेने के लिए और बहुत सारे संत भकता आये है जबी बगवान के सच्चे भकता होते शुरूइर भकता होते उनकी टेस्ट करने के लिए उनकी परिक्सा करने के लिए भगवान कुछ न कुछ प्रसंग बेचते तभी ऐसा होता है महाराज मैं ही मिला क्या अरे भई तु तेरे को सिलेक किया है इसके लिए ओ ऐसा मान तुम मगर हम ऐसा बोलते हैं मैं ही मिला अरे भई तुम मिला इसलिए तुम इतना जोरदार है इसलिए तुमको सिलेक किया है तुमारा टेस्ट में टेस्ट के उपर लिया है आपको संगे संततानु बहु भुबुंद मुक्तानन्द स्वामी नित्यानन्द गोपाडानन्द स्वामी चे साथ जड़ जारी भरी दरी हात नित्यानन्द जी करे चमर एम पदार्या स्याम सुंदर दीठा सत्संगी ने कुसंगी जने आवया बापु भाई ने बवने सहु आवी ने नामे छेशी स कहे भले आवया जगदिश ये जगदिश आया स्वामिनान भगवान पदा रे इतने सारे संतों पदा रे तो सत्संगी कुसंगी सब लोगों ने देखा कि ये बापु भाई के गहरी आये है त्यारे नाठ कहे आव्या आज तारा सूतने तेडवा काज त्यारे बापु कहे जोड़ी हाथ सुखे तेड़ी जाओ मारा नाथ बापु सरत तयार हाँ आप लेके जाओ कोई बात नहीं हिम्मत वाले थे ने और सची निष्ठा थी तो तुरंद बोले लेके जाओ आप जैसे लेके जाने वाले कौन मिलेंगे ऐसे तो बहुत सारे भक्त थे महराज के टाइम में आज भी ऐसे एक प्रसंग महीने कुछ पढ़ा था महाराज को ऐसा आप भक्त मिला और उसका एक लड़की और लड़का ही था दो ही था ऐसा कुछ आया था और ओ भक्त को महाराज ने एक पछी एक सब को उसकी वाइप को लेके गया बाद में उसके लड़के को लेके गया उसकी आँख निकाल दी बाद में ये उसकी लड़की को भी लेके गया तो भी बोलते है महराज को महराज लेके आने जाओ अरे बापा आपका क्या होगा मेरा महराज रख्षा फिर महराज ने उसको सुरा खाचर के वहां रखा जिवा खाचर के वहाँ इसका समाल करो करके भगवान रक्षा करेंगे भगवान सहाई करेंगे अगर हम भगवान के बरोसे है तो भगवान सहाई करते है करते है करते है और करेंगे ही ऐसा हमेरा तो जीवन का हमें सब एक्जामपल है तो ये एवा सुनी बापुना वचन कहे साधू सर्वे धन्य धन्य पच्छी संत जोड़ी कहे हात आज मेली जाओ एने नात स्वामी महराज राखो तो महराज कहे घणू सारू जाओ मान्य वचन मारू पची दर्सन दई नोकने चाल्या बापुनो टाडी सोकने दीटा सहुवे प्रगट प्रमाणो तयो पर्चो जन सहु जानो वड़ी कहुं एक दस नी बड़ी तेडी जम वामुनी मंदड़ी एक दें ओ जन वापुरामने सब संत मंदड़ी पुलाई आओ संतो सब मेरे गर खाना खाने को आओ बहुत बड़ी रस्व बनाई अच्छी रस्व बना भी संतो को खाना भिख भुस शन्तोंने खाना भी खाया बादमें देखा तो रस्व बहुत पड़ी है तो गोपान स्वामी को बोला स्वामी यह रसौई तो बहुत पड़ी है अभी क्या करना इसको कुछ बांदा नहीं जो ओखने वाला है वो आएंगे अभी खाली उतना हि भोलते हैं तो महराज साकसाथ आते बोलते हैं मेरे साथ में मेरे जो सब यह सेवक लोग वो सब को खाना है भूक लगी है आपका कुछ तयार है तो बताओ तो बुलते हैं लगा दो सब को अब भी खाना किला देते हैं और सब को खाओ भक्त की भावना थी कि यह बोजन पड़ा है तो भक्तों के पास जाए तो महाराज खुद आए जम्या मूनी राखी नहीं मना तोय वद्याचे मोदक गणा कहे बापु जम्या नहीं संत माटे वद्यू अन्त अन्त त्यारे बोल्याचे गोपाल स्वामी भाई अमे राती राती खामी त्यारे बापु ने आवयो विश्वास अमना आवसे कोई हरी दास बगवान का कोई भक्ता आजाएंगे अबगी एम करता आवया जगदी साखसाथ बगवान आए संगे सांख्यय योगी दसवी सा बेनों के लेके भी आए वाँ कहे हरी होए त्यार अन्न छे आभु क्या करावो भोजन पची भापु जमाड्याते हा करी ती रूडी रसोय जे हा महाराज बेनों को लेके आए 10-20 सांख्यय योगी बेनों को आओ और बेनों को भुख लगी थी अभी वो रसोय कभी बनाएंगे कभी खाएंगे महाराज ये भक्ता के महां आ गये बोलो और महाराज ने कया भी कैसा वो भक्ता ने के रसोय थी तैयार हता पाड़ा ने प्रभु जी क्याई जम्या अलोकी का अंगे त्याई वो साथ में पाड़ा भी थे भभु जी ये वो सब वो भी खाना खिला है सबको पंकती बना दी एम आपयोचे परचो एह वड़ी भी जो कहू सुनी ते है और भी एक परचा बोलता हूं बोलते हैं ये भगता ऐसा है मगर देखो इतना पावर्फुल भगता है तो भी अंदर से थोड़ा सा तो कुछ न कुछ छाकोर जी के प्रती भाव रहे जाता है हमेरे पास जो भी होता है भगवान को अच्छे से अच्छा दो ऐसा हमेरे अंदर में भाव होना चाहिए भगवान को हार पेनाते हैं तो वो दो पैसे का हार लेके आते हैं वो टाइम में ऐसा हार था, एक आने का हार और एक रुप्ये का हार, कौन सा लाएगा भगवान को चड़ाने का, उसने नियम लिया ये बापु ने, कि मेरे को हरोज भगवान को हार चड़ाने का, वो लाते थे, एक एक आने का हार, वो सब ऐसा लाते, चार फूल होता है, गिन में भगवान को अरोज हार चड़ाना एक दिन भगवान बोले भगवान को गुस्सा आया होगा भगवान बोले एक दम हार लिया फेका ऐसा हार चड़ाता है हार तो अच्छा चड़ाओ तुमारे पास क्या कमी है बगवान आपने मेरे को पहिचान कराई जनरली ऐसा बोलते है कि घर में लक्ष्मी आती है तो ओ तीन प्रकार के आती है राजसिक, तामसिक, सात्विक, सात्विक लक्षमी आती है और गरूड पे बैट के आती है और जो राजसिक लक्षमी आती है और आथी के बैट के बैट के आती है और तामसिक लक्षमी आती है ने और घुवड पे बैट के आती है बोलते हैं यह सब लक्ष्मी का प्रकार है जो लक्ष्मी भगवान के काम में आए दान धर्म में आए और अच्छे कारिया में वह है वो सात्विक लक्ष्मी और भगवान ने ऐसी लक्ष्मी बनाने का उपाई बताया क्या करने का तो कि आपकी जो आमदान है जो भी इंकम है उसका दस्वा भाग भगवान को अरपन करो तो आपका लक्षमी सुद्ध हो जाएगी सात्विक हो जाएगी तो ये सात्विक लक्षमी है वो भगवान के साथ गरूर किसका वान है विश्णु भगवान का नारायन का तो लक्षमी नारायन और भगवान का जो वहान है ने लक्ष्मी जी का भी भाहन है तो भगवान का जो उतना जे उतलू राजय राजय नू डलू राणयी दू एटलू एवान पर आवे गरुडबर बेसीन कि अपएसु क्याईわかती है औरिस दन थैलिटी दन हो यह जे पईसों हो है एंशारा मार्गेवपर है यह पईसों काम नो आप के यह प्धिशा गगाव गवगिंटुने कुल तो घटाम बैसी आवे लक्ष३मी Tehrा गवे वाजशा सी लक्ष्मी ौ अज सकत वे गणा केन कई आमारे पैसा चे पने है अथी पाइडो जे एना दवादारु मा इना फलाना मा इना डिकना मा इवा मधा मा पैसा वया जाई और जे तामसिक लक्षमी हो गुवड एतों कई देखाया ज नहीं और एक्षा वतिरे कोल्ट मा खलेस मा इमा वया जाई कई नकई प्रोब्लेम हो यह बदा मा पती जाई बना अपने व भगवान ने सु करे बगवान पासे जाई एक हन्मान जी पासे भक्त जता था नहीं है हन्मान दादा है हन्मान दादा तमें मारू आ काम करी आप जो मारी आ लोटरी लगाड़ी दे जो करोड रुपया नी लोटरी छे तो हुँ तमने एक लोटो तेल चड़ावीश तो हन्मान क्या बोलेंगे हन्मान दादा बोलेंगे कि तेरे को एक करोड रुपय में एक लोटा तेल इससे अच्छा में वो लोटरी लगाऊंगा तो मैं वो तेल का होज बना दूँगा और उसमें अरोध दुखा मारूँग ऐसे भगवान को देने का इतना और बोलने का इतना काम कर दो मेरा इतना काम कर दो ऐसा नहीं ऐसा भगवान के पास भी दिल खोल के देना चाहिए तो भगवान दिल खोल के साहि करते हैं ऐसे भगवान के पास काम बहुत बड़ा दे लिश्ट बड़ा लेके जाते हैं और द उसका अच्छा उपयोग करो अच्छी तरह से भगवान के साथ है इसा सबंद मना वो कि भगवान को ऐसा लगे की नहीं मेरे को कुछ भी चाहिए तो इसको बोलूँगा तो वांदा नहीं और वो ऐसा है ऐसा मगर भगवान और संथ जो बोले ने वो हाँ बोल देने की उसमें बड़ा बात है तो इसी तरह से ये पढ़ते हैं ये प्रसंग भी बहुत अच्छा प्रसंग है आपी मूरती माराजे एक पूजी जड़ ले हूँ आवी टेक बाद में ही जल लेने का उसकी पूजा करने के बाद जल लेने का इसा टेक लिखा तेने अर्थे लाव्यो एक हार धर्य मूरतीने नीरधार हार हडवो जोही मूरती ना क्यों पगावी अडगो अती मूर्ती में से भगमान प्रकट हो गए हडवो हार हडवो हार एक लेने लोर क्वालिटी का हार था भगमान को भी पसंद नहीं है पची बोली चे मूरती एम हार हडवो चड़ावे चे केम बीजी वावरे चे बहु धन क्या तो मोकडू राके चे मन क्यारे बापु ए जोड़्या चे हाथ एतो भूल्य ओड़ खावी ना थ धन्य सामर्तित मारी स्वामी आज पर्चो प्याम्यो बहु नामी बापु भाई का पत्नी का नाम गंगा भाई था और गंगा भाई को भी यह इसे भकत थे बापु भाई तो थे ही मगर गंगा भाई भी इसे भकत थे और उनको भी भगवान का ऐसा दर्शन होता था उसको दो तीन प्रसंग सोट में यहां बताया है वो सब आप उन पढ़ते हैं वड़ी एक दने गंगा बाई बेठी मानसी पूजाने माई पिया करयो तो सुंदर थाड़ आव्या प्रगट जम्वाद याड़ करी दातन ने दिदी चीरो जम्या जीवन जी दीरू दीरू प्रभु प्रगट जम्या थाड़ चाल्या दर्सन दई दयाड़ गंगा बाई आए थाड़ धराया बगवान को बगवान साक्सात पधारे इतना भाव से थाड़ लिया था बगवान ने सुबह में दातन किया दातुन करके वो दातुन की जो चीरी थी, वो प्रसादी रुप उसको दिया, कि ये लोग चीरी रखो, आज भी बहुत लोगों के पास स्वामिनान भगवान की ऐसी प्रसादी की चीरी रखी हुई है, एक बार ऐसा ही योगी जी महाराज ने भी ऐसी चीरी गंसयाम भाई को को दिया गंत्याम भाई के हैं कि गोर्दन भाई नार को दिया और बोले यह तो उसको मालूम नहीं क्या करने का वह बाहर जाके तो अपना महाधवचरण स्वामी आये बोलते हो चीरी कहां रखी तो तो में बाहर लेके आओ बापा ने आपको प्रसादी के दिये आपके घर मे रखना जबी कोई बीमार होएगा कोई तकलिफ होगी तो पानी में डुबा के यह वो जहल प्रसादी का देना उसको अच्छा हो जाएगा महाधवचरण स्वामी ने वो यह बताया महिमा बताया वद्या बोजन जमता जेह आपी प्रसादी सहूने तेह पाम्या प्रसादी प्रगट सहू एविवात हूं केटली कहू वड़ी एक दिन गंगा बाय कहू दिठू जे समाधी माई तया महाराजना दर्शन बेडा दिठा बहू मुनी जन जागी समाधी माई ती जारे लिदा नाम सर्वने त्यारे जेने आवड तू नाम एक गंगा बाय तेने वो बुल प्रगण थे कुछ भी याद नहीं रहता था उसको कुछ भी उसको बोले तो बुल जाते थे भूल बुलकणा आदमी का बहुत तकलिफ हैं जब यह एज हो जाती हैं तो सब बुल जाते और एक ऐसे डोसी डोसा था बुलकणा था तो डोसी ने अपने हस्बंड को बोला कि आप रसोडे में जा रहे तो मेरे लिए आइसक्रीम ले के आना तो बोलते हैं लिख के लो बोलते हैं तो बोलते हैं याद रहेगा जाता हूं तो बोलते हैं ठीक है आइसक्रीम के उपर थोड़ा वो मलाई ओपना क्या बोलते हैं चोकलेट भी डालना अभी तो लिख लो तो क अभी एक तो उसको कुछ याद रहता नहीं था, जबी कुछ याद नहीं रहता है इने तो कुछ भी याद नहीं रहता है, अपने एक पिक्चर भी आया था इसा, उसको कुछ भी याद नहीं रहता है, तो बोलते हैं लिखके जाओ तो मालूम, वो जा गया अंदर, अंदर गय अधा गंडे के बाद वापस आया और सेव ममरा लेकर आया तो डोसी मा बोलते है मेरे को मालुम ही था मही ने आपको बोला था कि सेव ममरा में थोड़ा सा मग भी डाल के लाना और आप वह भी नहीं लाए इस अ मैं मालुम था बोल गए थे चुली वो भी भूल गई कि मैंने आइस्क्रिम बोला ऐसा बात होती है और इसको कुछ भी याद नहीं रहता था इसी बाई थी वो समाधी में गई समाधी में बहुत सारे संतों को देखा तो सब संतों का एक के बाद एक नाम लिया जेने नावड तू नाम एक सब सांबड आश्चर्य पाम्या धन्य माराज कई शीष नाम्या वड़ी एक दिवस निवात सब सांबड जो तेसाक सात अभी दिशरी बाद गंगा बाई का तिन तिन प्रसंग दस लिटी में बोल रहे है निश्कुडा अनन स्वामी कितना बढ़वे बात है एक तो गणपती अश्टक पढ़ता था गणपती अश्टक पढ़ता था एक बार महराज सप्ने में आया एक तो गणपती अश्टक मूख पाट नहीं होता था तो महाराज सपने में आता है बोलते गणपती अश्टक क्या कता है ये कृष्णाश्टक बोलो और सपने में उसको कृष्णाश्टक सिखा दिया और दूसरे दिन ओकृष्णाश्टक पूरा बोलता है जागी सवारе रामसेवक कःया कंते दि आस्टक ते स्लोक कहु साम्रि आस्टरयतया धन्यनात सर्वे-सर्वे-रया मोता सूभागी ये नर नार पामया ऍपर्चा ते आमया पार् jsाएडंयन्य धन्य प्रबूनो प्रताप आप्या जन ने सुखय अमाप तेतो कहे लखे नावे पार, कवी बहु बहु करे विचार, जे जे आप्याचे जनने सुख, कईु जातु नाती तेतो उखो मुख जे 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 अद्भूत